नमस्तेकार और आजम कड़े हैं इंडियन हैच बैक के सामने जिसका नाम है टाटा अल्ट्रोस 2019 में लॉंच हुई थी और ये 2023 का फर्स्स जेनरेशन फेस्लिप्ट वेरियंट आप देख रहे हैं पेट्रोल डीजल और सी एंजी में आती है रेंज शुरू होती है एक शुरूम 6,60,000 रुपीज से और टॉप मॉडली कीमत है 10,74,000 रुपीज और ये टॉप मॉडल एक जट प्लस ओएस सी एंजी आप देख रहे हैं तीन साल 1,00,000 की वारेंटी टाटा देती है अल्ट्रोस पे, अलबर्ट रॉस बर्ड से इंस्पायर डेस कार का नाम, पूने में एसेमली होती है अल्ट्रोस की, टाटा के एजाईल, लाइट, फ्लेक्जिवल और एडवांस्ट, अल्फा आर्क प्लेटफार्मर बनी है अल् अल्ट्रोस को, अल्ट्रा हाई स्ट्रेंड स्टील का यूज हुआ है बॉडी में, डीजल में भी आती है अल्ट्रोस, यह टॉप मॉडल सी एंजी वेरियंट आप देख रहे हैं, और यह फॉग लाइम कॉन्डरिंग फंक्शन के साथ, यह ग्रिल, टाटा मोटरस का लोगो और यह आटोमेटिक, डूल चैमबर प्रोजेक्टर हेड लैंप, एलीडी डी डी रल के साथ, बॉनेट पर डिजाइन, रेंज सेंसिंग वाइपर हैं, फ्लैट टाइप वाइपर ब्लेड़्स हैं, सन रूफ, शार्क फिन अंटेना, इलेक्टरिकली अड़्जस्टेबर औ अटो फोल्ड आउटसाइब मिरर्स है, टन इंडिकेटर, 4 मिटर लैंध है, 1.5 मिटर हाइट है, 165 mm ग्राउंड के लिए रिंस है, और 5 मिटर टनिंग रेडियस अल्ट्रोस का, एडवांस सिंगल ECU है, और यह हैं 16 इंच के लेजर अलॉई वील, 14 और 16 इंच के स्टील वी मिलेंगे, आगे पीछे 185-60, R16-86H, Goodyear Assurance Triple Max 2 टायर्स है, यह उपेरा ब्लू कलर आप देख रहे हैं, ब्लैक, गोल्ड, रेड, ग्रे और वाइट कलर का भी ऑप्शन है, आगे कॉइल स्प्रिंग के साथ, इंडिपेंडेंट मैक परसंट डूवल पास्ट सस्पेंशन मिल आगे, रेर सेंसर, बीच में फॉग लैंप, एक्जास्स टेल पाइप, 14 इंच का स्टील स्पेर वील, और ही स्टाइलिश टेल लाइट, सी एंजी का स्टीकर, वोकल फॉर लोकल का स्टीकर, रियर वाइपर वाशर के साथ, हाई मांट स्टॉप लैंप, टाटा का लोगो, अल्ट्रोस की बैजिंग, रियर कैमरा, सी एंजी की बैजिंग, आज तक 50 लैक से ज्यादा टाटा कार्स बिग चुकी हैं, उसी का सेलिब लोगो, लो सी एंजी हो या सी एंजी लीग डिटेक्शन होने पर कार आटमेटिक पैट्रोल मोड पे सुछ हो जाएगी, मौडिूलर एयर फिल्टर है जिसमें पूरे फिल्टर की बजाए सिर्फ काट्रेज चेंज करना पड़ेगा, किसी थर्मल इंसिडेंट में सी एंजी सप्लाइ एंजन से कट ओफ हो जाएगी और स्पेशल नॉजल से गैस रिलीज भी हो जाएगी, सेफ्टी गें दर दो एर्बैक्स, 9.3, EBD, कॉर्नर स्रेबिलिटी कंट्रोल, ब्रेक सुए कंट्रोल, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, दोर और तेल गेत ओपन अलर्ट, रियर कनेक्टेट कार्ट टेक्नॉलजी है, जिसमें आप स्मार्टफोन अप से कार के कई फीचर सेक्सेस कर सकते हैं, जैसे रिमोट लॉक अनलॉक, रिमोट होन, रेंज, रिमोट लाइट्स, ऑन ओफ, फाइंड माय कार, रिमोट वाइकल ट्रैकिंग, रिमोट लोकेशन, लाइव वाइकल डाइगनॉस्टेक, गेमिफिकेशन और बहुत कुछ, आईए बूट ओपन करके देखते हैं, तो यहाँ आपको मिलेगी 210 लेटर की बूट स्पेस, नॉन-CNG मॉडल में 345 लेटर की बूट स्पेस मिलेगी, 3 kg कैपैसिटी के हुक्स हैं, इधर भी होक लाइट है, यहाँ CNG टैंक्स है, CNG टैंक्स का 6-point mounting system है, दोनों CNG सिलेंडर को मिलागे, 60 लेटर की कैपैसिटी मिलेगी, इस बोल्ट को खोल के स्पेर वील उतरेगा, कुछ information, आईए पीछे का पैसेंजर साइड दोर खोल कर देखते हैं, 8 speakers का music system मिलेगा, अल्ट्रोस में, speaker, water holder, काफी space, fabric finish, power window का बटन, speaker, 90 degree खुलने वाले डोर्स हैं, और यह है leathery depository, fabric depository का भी option है, दो adjustable head rest है, seatbelts, armrest, parcel tray, seat के वीचे pockets में लेंगी, sunroof है, USB port, उपर थवड़ी space, दो AC wind, और असलिक दैश बोर्ड, footwell lighting है, pocket, handlebar, hook, धर भी handlebar, यहां से seat fold होगी, आईए driver side door कोल कर देखते हैं, driver side one shot up-down power window मिलेगी, water holder, umbrella holder, speaker, power window के control, ORVM के control, speaker, और यह tire pressure information, और यहां से बढ़ेंगे पेट्रोल, micro switch है, fuel lid खुलते ही, ignition off हो जाएगा, कुछ information, height adjustable driver seat, आगे height adjustable seatbelts मिलेंगे, adjustable headrest, fire extinguisher, three spoke steering, pedals, bonnet खोलने का lever, थोड़ी space, यह fog light CNG mode, car lock करने का button, engine start stop button, AC vent, sliding armrest है, इसके अंदर भी काफी space, दो glass holder, manual handbrake, और यह है 5-speed manual transmission, petrol model में 6-speed DCT automatic transmission का भी option आता है, wireless charger, 2 USB port, 12 volt का port, और यह है fully automatic temperature control AC, अल्ट्रोस की badging, 2 AC vent, और यह है 7-inch का floating desktop harmon infotainment, support करेगा air purifier, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, WhatsApp, text message, readout, voice assist, OK Google Siri connection, what three words, FM और radio, setup, clock, AC controls, और यह शान्दार dashboard के finish, पिलर स्पेस स्पीकर है, ग्लूप बॉक्स, काफी स्पेस, दो ग्लास होल्डर, लाइट है, पैसंजर साइड वेनिटी मिरर, एंटी ग्लेयर रियर व्यूव मिरर, रीडिंग लाइट, और यह है एलेक्ट्रिक सन्रूफ, वोइस असिस्ट के साथ, और यह राइवर साइट सन्वाइजर, और यह है लेधर रब्ड स्टेरिंग वील, यह फाउन, वॉल्यूम, इन्फोतेन्मेंट और वोइस कंट्रोल, टाटा का लोगो, और यह लाइट के कंट्रोल, वाइपर के कंट्रोल, स्टेरिंग इजिस्मेंट, और यह है इन्स्टुमेंट क्लस्टर, फोर इंच डिजिटल डिस्प्ले के साथ, यह दिखाया कर ओडोमेटर, स्पीड, आर्पीम, ट्रिपमेटर, आउटसाइड तेंपरेचर, टाइम, और कई इन्फोमेशन, आएए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पैट्रोल एंजिन, तो यह है 1200 CC Inline 3 Cylinder BS6 Phase 2 Revertron पैट्रोल एंजिन, 72 होर्सपावर है CNG मोड में, 87 होर्सपावर है पैट्रोल मोड में, 103 Nm टॉर्क है CNG में, 115 Nm टॉर्क है पैट्रोल में, और 19 काइवरिज मिलेगा 37 लिटर के फ्यूल टैंक से, और 60 लिटर का CNG टैंक है, आई टर्बो मॉडल में भी सेम एंजिन आएगा बट उसकी होगी 108 होर्सपावर, 140 Nm टॉर्क और 18 का एवरिज, डीजल में 1500 CC Inline 4 Cylinder टर्बो चार्ज रैवर टॉर्क एंजिन आएगा, उसकी होगी 88 होर्सपावर, 200 Nm टॉर्क और 23 का एवरिज, टर्बो मॉडल भी आता है पैट्रोल में अल्ट्रोस का, तो कैसे लिए आपको टाटा अल्ट्रोस हमें कमेंट्स में बताईए, थैंक्यू, टर्बो अल्ट्रोस हमें,